नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट और मैं हूं अभिषेक मिश्रा। जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने कुढ़नी को लेकर माफी मांगी है वहां की जनता से। दरअसल आप जानते हैं, कुढ़नी का विधानसभा उपचुनाव मोकामा और गोपालगंज के मुकाबले ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कुढ़नी का विधानसभा उपचुनाव मोकामा और गोपालगंज के मुकाबले ज़्यादा महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि ये फाइनल है। दो चुनाव हुए, दो उपचुनाव हुए बिहार में, मोकामा और गोपालगंज, एक सीट जेडीयू, एक सीट आरजेडी ले गई, एक सीट बीजेपी ले गई। ये तीसरा उपचुनाव है। अब ये सीट महागठबंधन के खाते में जाएगी या एनडीए के खाते में जाएगी, ये देखना होगा। फाइनल कौन जीतता है, इस पर सवाल है। और ये चुनाव उपचुनाव कितना महत्वपूर्ण है, कुढ़नी की सीट कितनी महत्वपूर्ण है जदयू के लिए भी, बीजेपी के लिए भी, इसका अंदाजा इसी बात से लगा लीजिए कि मंच से आज जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह ने माफी मांगी है। उन्होंने कहा है कि मनोज कुशवाहा जो जदयू के उम्मीदवार हैं, उनके विधायक रहते अगर उनसे कोई गलती हो गई हो तो उन्हें माफ़ कर दिया जाना चाहिए। तो साफ तौर पर ललन सिंह की माफ़ी ये बताती है कि ये चुनाव कितना महत्वपूर्ण है। और आप जानते हैं, हर राजनीतिक दल ने, हर राजनीतिक खेमे ने पूरी ताकत लगा रखी है, पूरी ताकत झोंक रखी है इस उपचुनाव में, चाहे वो मुकेश सहनी हो, चाहे वो बीजेपी हो, चाहे वो जेडीयू हो, चाहे वो इन तमाम दलों के सहयोगी हों। मुकेश सहनी तो किसी खेमे का हिस्सा नहीं है, गठबंधन का, वो अकेले मैदान में हैं, लेकिन जदयू को तो अपने सहयोगियों का साथ मिल रहा है, बीजेपी को तो अपने सहयोगियों का साथ मिल रहा है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर संजय जायसवाल ने तो आज ही बाकायदा पत्र जारी किया है और चिराग पासवान से मदद मांगी है, प्रचार करने को कहा है। दूसरी तरफ आज तेजस्वी यादव पहुंचे थे प्रचार करने, ललन सिंह भी थे, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जीतन राम मांझी भी थे, माफ कीजिएगा पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी थे, हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के राष्ट्रीय अध्यक्ष बिहार सरकार के मंत्री संतोष कुमार सुमन हैं, उन्होंने भी प्रचार किया कल। तो पूरी ताकत लगा रखी है हर राजनीतिक खेमे ने, हर राजनीतिक दल ने कुढ़नी में। और आज एक आखिरी दाव भी चला है ललन सिंह ने शायद यह कहकर कि अगर विधायक रहते मनोज कुशवाहा से कोई गलती हुई हो तो उन्हें माफ़ कर दिया जाना चाहिए, उन्हें माफ़ कर दीजिए। अब कुढ़नी की जनता मनोज कुशवाहा को माफ़ करती है नहीं करती है, ये देखना होगा। लेकिन ललन सिंह की माफ़ी मा, माफ़ी ये जरूर बताती है, ललन सिंह ने जिस तरह से माफ़ी मांगी है वो उससे ये साफ हो जाता है कि हर कीमत पर ये सीट चाहिए, जदयू को भी चाहिए, बीजेपी को भी चाहिए और मुकेश सहनी को भी चाहिए। इसलिए तो माफ़ी मांगने से भी गुरेज नहीं है। इस पूरी रिपोर्ट में इतना ही, इस पूरी खबर में इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।